नमस्कार विद्याति मित्रों आज हम हिंदी में पाट साथ पढ़ेंगे उसका नाम है दुन्डते रह जाओगे उसका साहित्य का प्रकार है पहलिया पहलियों से पढ़ाई के साथ मनरंजन भी होता है और दिमागी कसरत भी कराती हैं पहलिया यह तर्क शक्ति और कल्पना शक्ति को बढ़ादेती हैं तर्क का मतलब सोचना पहलिया हमें शब्द वाक्य से विशिष्ट प्रयोक से परिचित कराती हैं बच्चों को पहलिया बहुत पसंद होती हैं पहलियों का अर्थ हैं गुजराती में उखाण इसलिए बच्चों को प अलपना करके उसके उस्तर देना है। उसले पहली उसे पसंद है। पहली कहली है। सोने की वह चीज है पर बेचे नहीं सुनार। मूल तो ज्यादा है नहीं, बहुत है उसका बार। वह सोने की वस्तु है परंतो उसे सुनार नहीं बेशता उसकी किम्मत अधिक नहीं है पर उसका वजन ज्यादा है अधिक है तो उसका उत्तर होता है चार पाई सोने की चीज है यानि सोना यानि आदमी सो जाता है उसकी बात करते हैं गहने वाले सोनी की नहीं उसके बार एक नगर में धेरो चोर चोरो का मुझ काला पूछ पकड़ कर खीच दो जट हो जाए उजाला एक नगर है बहुत सारे चोर रहते हैं उसमें उन चोरो का मुझ काला है उनकी पूछ पकड़ कर खीचने से तुरंत प्रकास हो जाता है उसका उत्तर है माचिस और माचिस की डिब्बी में से तिलिया उसे चोर कहा गया है तिलिया यानि गुजराती में सड़ी उसके बाद पानी मेरा बाप पानी ही मेरा बेटा मुझ उपर करके देखो मैं सबके उपर लेटा पानी मेरा बाप पानी मेरा बेटा मुझ उपर उठा कर आकाश की और देखो तो मैं सबके उपर लेटा हुआ हूँ यानि उसका उत्तर होता है बादल बादल में से ही बारिस गिर्ती है और बारिस के पानी में से ही बाप बनके फिर से उपर जाती है और फिर से बादल बनता है इसलिए बादल उसका उत्तर होता है उसके बाद है खुली रात में पेदा होती हरी गास पर सोती हूं मोती जैसी मूरत मेरी बादल की में पोती हूं रात में जब आकाश साफ होता है तब बादल नहीं होते तब मेरा जन्म होता है याने पेदा होती हूँ और हरा घास होता है उस पर मैं सोती हूँ मैं मोती जैसी हूँ सूरत याने शकल देखाओ और मैं बादल की पोती हूँ पोती याने लड़के की लड़की पर पुत्र की बेटी उसका उत्तर होता है ओस ओस याने चाकर आकास में से प्रभात में सवेरे जब बुंद चोटी चोटी गास पर होती है उसे ओस केते हैं उसे जाका भी केते हैं इधर की बात उधर में करता उधर की बात इधर में बताता चुगल खोर पर कहे ना कोई सब के काम में आता मैं इधर की बात उधर केता हूँ उधर की बात इधर केता हूँ लेकिन मुझे कोई चुगल खोर नहीं केता फिर भी मैं सब के लिए उप्योगी हैं काम काहूं तो उसका उत्तर होता है टेलिफॉन टेलिफॉन से हम यहां की बाते करते हैं पर उसे कोई चुगल खोर नहीं केता सोने को पलंग नहीं नहीं महल बनाई एक रुपिया पास नहीं फिर भी राजा कहलाओ सोने को पलंग नहीं याने सोने के लिए पलंग नहीं है महल भी नहीं है उसके पास पैसे भी नहीं है फिर भी वो राजा कहलाता है तो उसका उत्तर क्या होता है शेर शेर जंगल का राजा है इस दे ऐसा कहा गया है उसके बाद आता है तीन अक्षर का नाम मेरा पानी देना काम मेरा प्रथम कटे तो दल कहलाओं बीच कटे तो बाल कहलाओं यानि तीन अक्षर का नाम है मैं सबको पानी देता हूँ उसमें से पहला अक्षर निकल ले जाए तो मैं दल कहलाओं और बीच का आक्षन निकल जाए तुम्हें बाल कहलाओ तो उसका उत्तर होता ही बादल आप सबको ये सारी पहलिया लिखनी है नोट के अंदर